राजद विधायक के बेटे ने ठेकेदार को दौड़ा दौड़ा करके पीटा और महाजंगल राज की आहट अब साफ साफ सुनाई देने लगी है। एक तरफ जहां Bihar पुलिस लोगों पर लाठीचार्ज कर रही है, BJP नेताओं पर लाठीचार्ज कर रही है, नियोजित शिक्षकों पर लाठीचार्ज करती है, आम लोगों पर लाठीचार्ज करती है, वहीं अब जहां गुंडे अपराधियों का मनोबल इतना ज़्यादा हाई हो चुका है कि सरेआम हत्या, लूट, बलात्कार की घटना को अंजाम दिया जाता है। कहीं बैंक लूट लिया जाता है, कहीं बाइक लूट लिया जाता है, कहीं रेप किया जाता है, तो कहीं छोटी नाबालिग बच्चियों के साथ दुष्कर्म किया जाता है। वहीं राजद विधायक के बेटे का भी गुंडागर्दी का वीडियो सामने आ गया है कि किस तरीके से दौड़ा दौड़ा करके ठेकेदार को पीटा जाता है। और इस रिपोर्ट में हम आपको तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आपको लगेगा कि Bihar में महाजंगल राज की आहट अब शुरू हो चुकी है। और जैसे जैसे चुनाव आता जा रहा है वैसे वैसे दंगाइयों का मतलब आप कह सकते हैं कि दबंगई बढ़ती चली जा रही है और दहशत का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग कर चुके हैं उन सभी लोगों को सहृदय धन्यवाद। अब आते हैं मुद्दे पे। मुद्दा दरअसल ये है कि जहां Bihar में हत्या, लूट, बलात्कार, अपहरण की घटनाएं लगातार तेजी से बढ़ रही है, जहां पुलिस, Bihar पुलिस बेलगाम हो चुकी है, लाठियां बरसाने का काम कर रही है, वहीं मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति भी चरम सीमा पर है। लेकिन अब जो वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है उसको लेकर अब ये कहा जाने लगा है कि राजद के विधायक तो पहले से गुंडागर्दी करते थे, अब उनके बेटे भी गुंडागर्दी करने लगे हैं। और राजद विधायक के बेटे का एक वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है और अभी आपकी स्क्रीन पे भी चल रहा होगा, जिसमें आप साफ साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से राजद विधायक का बेटा जो है खुलेआम सड़क पर किस तरीके से रंगदारी की मांग कर रहा है, एक ठेकेदार को बेरहमी से पीट रहा है। और आपको बताते चले कि ये पूरी घटना जो आ रही है, मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Kishanganj के कोचा धामन से RJD विधायक इजहार असफी के बेटे गुड्डू असफी के खिलाफ कोचा धामन थाने में एफ आई आर दर्ज किया गया है। गुड्डू पर राजद विधायक का जो बेटा है गुड्डू असफी, उस पर आरोप है कि नौशाद आलम नामक ठेकेदार को उसने दौड़ा दौड़ा करके पीटा है, रंगदारी मांगी है और इसके खिलाफ अब नौशाद आलम ने थाने में एफ I R दर्ज करा दी है। वहीं बताया जा रहा कि पीड़ित ठेकेदार नौशाद आलम से राजद विधायक के बेटे ने पाँच लाख रुपए की खुलेआम रंगदारी भी मांगी है, जिसका वीडियो बड़ी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब थाने में विधायक के बेटे के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज हो गई है। वहीं बताते चले कि ठेकेदार का कहना है कि बरबट्टा बाजार में नाला का निर्माण वे करा रहे थे, तभी गुड्डू अचानक पहुंचा और बिना मतलब के पिटाई करने लगा। इस दौरान उसने गले में पहने सोने का चेन तक छीन लिया। यही नहीं, उसने मजदूरों को भी पीट डाला। जो लोग नाला बनाने के काम में लगे हुए थे उन मजदूरों के साथ भी RJD विधायक के बेटे ने पिटाई की है, मारपीट की है। वहीं इस दौरान पाँच लाख रुपए की रंगदारी भी मांगी गई है। RJD विधायक का बेटा का ये गुंडागर्दी का वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल ये Bihar में आखिर आप लोग जो सुनते होंगे कि सड़क जो है ढह गई, पुल ढह गया, नाला टूट गया, तो आखिर इसका कारण क्या है, इस बात से आप समझने की कोशिश कीजिए कि कोई ठेकेदार जब सरकारी काम करा रहा हो तो वहाँ पर उससे रंगदारी मांगने के लिए RJD विधायक के बेटा जब पहुंच जाता है तो अगर कोई प्रोजेक्ट अगर दस लाख का है और पाँच लाख रुपया अगर रंगदारी ही दे देगा तो पाँच लाख रुपया में कैसा नाला का निर्माण होगा, कैसा सड़क का निर्माण होगा, आप समझ सकते हैं। और Bihar में भ्रष्टाचार किस सीमा तक है कि पहले इंजीनियर को घूस दीजिए, उसके बाद लोकल जो है रंगदार को घूस दीजिए, RJD विधायक के बेटा को घूस दीजिए, और इसी के कारण Bihar में कोई भी सड़क जो है वो ज़्यादा दिन नहीं चल पाती है। Bihar में पुल जो है वो ढह जाता है। और RJD विधायक की ये गुंडागर्दी भरा वीडियो सोशल मीडिया पर जब वायरल हुआ और जब हंगामा मचा है उसके बाद एफ आई आर दर्ज की गई है। आप इस बात को भी समझने की कोशिश कीजिए कि सत्ताधारी पार्टी के विधायक का बेटा जब गुंडागर्दी करता है तो थाना एफ आई आर भी दर्ज नहीं करना चाहती है। इस बात से आप समझ सकते हैं कि Bihar में दहशत का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है और जहां तहां से सिर्फ अपराधी ही नहीं बल्कि विधायकों का बेटा लोग भी जो रंगदारी कर रहा है, जो गुंडागर्दी कर रहा है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि दरअसल ये सब Nitish Kumar के जो अपने आप को सुशासन का सरकार कहते हैं उसके राज्य में हो रहा है। जंगल राज के प्रणेता लालू प्रसाद यादव के सुपुत्र Tejashwi Yadav जी, जो कि जनता राज का वाहक अपने आप को कहते हैं, उनके राज में हो रहा है। और यही महाजंगल राज है जहां पर किसी भी व्यक्ति से कोई भी व्यक्ति रंगदारी मांग सकता है, गुंडाई कर सकता है, सरेआम उसको सड़क पर पीट सकता है, खुलेआम रंगदारी मांग सकता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर Bihar कब तक ये सब झेलता रहेगा। तो इस सवाल का जवाब भी हम आपको दे देते हैं कि जब तक Bihar के लोग नहीं जागेंगे, जब तक जाति के आधार पर वोट देते रहेंगे, तब तक ये सब होता रहेगा। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? अपनी प्रतिक्रिया comment बॉक्स में जरूर दें। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.